दोस्तों, इस video में हम देखने वाले हैं कि हमें aay praman patra के लिए कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। aay praman patra यानी कि income certificate, जब भी हमें किसी भी government स्कीम का लाभ लेना हो, किसी भी school college में admission कराना हो या फिर scholarship के लिए हमें अप्लाई करना हो, तो ऐसे में हमें एक income certificate की ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो income certificate है, किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से, अपने कंप्यूटर से घर बैठे आप बना सकते हैं, इस video में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। aay praman patra को ऑनलाइन ही अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने ब्राउजर में आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है ई डिस्ट्रिक्ट। इसके बाद में आपको स्पेस देकर के अपने स्टेट का नाम टाइप कर देना है। Then आपको सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सर्च करते ही आपके सामने आपकी स्टेट की जो भी ई डिस्ट्रिक्ट की website होगी वो डिस्प्ले आ जाएगी। तो यहाँ पर जिसमें जी ओ वी डॉट इन लगा हुआ है, आपको इसी website पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर हमें एक नया aay praman patra बनाने के लिए यहाँ पर जो सिटीजन लॉगिन ई साथी का ऑप्शन दिया गया है, इस पे हमें क्लिक करना है। इतना करते ही आप अपने स्टेट की डिस्ट्रिक्ट की website पर आ जाते हैं, जहां पर आप देखेंगे income certificate के साथ ही में यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट और हैसियत प्रमाण पत्र, इसी के साथ में कई सारे और भी डॉक्यूमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए इस पोर्टल पे सबसे पहले तो लॉगिन करना होगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम पासवर्ड फिल करना होगा। यहाँ पर यूज़र नेम पासवर्ड आपके पास में अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो नहीं होगा। तो यहाँ पर इसके लिए नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण का ऑप्शन दिया गया है, जिस पे आप क्लिक करके आप एक नया यूज़र आईडी फ्री में ही क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 6 से 8 डिजिट की एक लॉगिन आईडी क्रिएट करना है। ये लॉगिन आईडी आप अपने नेम के कुछ शुरुआत के अक्षर और कुछ नंबर को मिक्स करके आप बना सकते हैं, जिसमें कि आपको यहाँ पर चेक अवेलेबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपकी जो आईडी है अगर अवेलेबल है तो आप इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, या फिर कुछ और नंबर्स को मिक्स करके आप अपनी आईडी बना सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आपको अप्लीकेंट नेम के सेक्शन में अपना नाम लिख देना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देना है और यहाँ पर रेसिडेंट एड्रेस के सेक्शन में आना है, आपको अपना कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर टाइप कर देना है और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का जो भी आपके नाम है सेलेक्ट कर लेना है, अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इस सेक्शन में आकर के फिल कर देना है। Then आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपकी जो लॉगिन आईडी है वो क्रिएट हो चुकी है। अब आपको लॉगिन पेज पर आना है। यहाँ पर आपने जो लॉगिन आईडी अभी क्रिएट की है वो यहाँ पर लॉगिन आईडी फिल कर देना है और यहाँ पर पासवर्ड आपके मोबाइल फ़ोन पर खुद ही भेजा जाता है, उसको फिल कर देना है और यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिखाया गया है इसे सेम वैसे ही आपको फिल कर देना है। Then आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप पहली बार जब आएंगे तो यहाँ पर पासवर्ड को चेंज करने के लिए बोला जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर आपके फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा जो कि यहाँ पर फिल कर देना है। न्यू पासवर्ड के सेक्शन में आपको यहाँ पर अब अपना पासवर्ड फिल कर देना है और यहाँ पर रिपीट पासवर्ड वही टाइप कर देना है। Then आपको चेंज पासवर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपकी लॉगिन डिटेल सक्सेसफुली चेंज हो चुकी है।
इसी के साथ में हम पोर्टल पे भी लॉगिन हो चुके हैं। अब हमारे सामने हमारे स्टेट की जितनी भी सर्विसेज होंगी जो हम ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें कि यहाँ पर आपको income certificate online बनाने के लिए आपको सर्टिफिकेट सर्विसेज के सेक्शन में आना है और यहाँ पर तीसरा ऑप्शन income certificate, इसी को आपको चूज कर लेना है। तो अब हमारे सामने एक एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है जहां पर आपको इस फॉर्म को हिंदी लैंग्वेज में फिल करना है। यहां पर पहले तो आपको क्षेत्र के सेक्शन में आना है, आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं या फिर नगरीय क्षेत्र से हैं, यहां पर आपको चूज कर लेना है और प्रार्थी नेम के सेक्शन में आकर के आपको अप्लीकेंट का नेम फिल कर देना है। इसके बाद में पिता पति का नाम जो भी आपको फिल करना है फिल कर लेना है और जो भी उनसे रिलेशन है आपको यहाँ पर रिलेशन को सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर इस बॉक्स में माता का नाम फिल कर देना है। इसके बाद वर्तमान पता के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपका जो करंट पता है आपको ये वो फिल करना है, जिसमें कि मकान नंबर, मोहल्ला, जनपद और तहसील, जिस तरीके से मैंने यहाँ पर फिल किया है कुछ उस तरीके से आपको फिल कर लेना है। इसके बाद में आपको स्थायी पता के सेक्शन में आना है। अगर आपको जो परमानेंट एड्रेस है वो भी ऊपर जो एड्रेस आपने फिल किया है सेम ही है, तो आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पे टिक कर देना है। तो ऊपर जो आपने एड्रेस फिल किया है वो एड्रेस यहाँ पर नीचे के भी बॉक्स में ऑटोमेटिकली आ जाता है। इसके बाद में आपको व्यवसाय के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अगर आप जॉब करते हैं या फिर कोई भी व्यवसाय है, जो भी स्पेसिफिक व्यवसाय है, यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। इसके बाद में परिवार के विवरण के सेक्शन में आना है।
मैंने व्यवसाय फिल कर दिया है, जो आप जानते होंगे।
अब आपको यहाँ पर परिवार में जितने भी सदस्य हैं उनकी गिनती को यहाँ पर टाइप करना है। सपोज यहाँ पर मेरे परिवार में पाँच लोग हैं तो हम यहाँ पर पाँच टाइप करेंगे। तो जैसे ही पाँच आप यहाँ पर लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली नीचे की तरफ आप देखेंगे फाइव रो आ चुकी हैं। अब आपके परिवार में जितने भी लोग हैं उन सभी का नाम यहाँ पर आपको फिल करना है, साथ ही में उनका क्या व्यवसाय है और वो क्या कोई आय कर रहे हैं। यहाँ पर परिवार में जितने भी सदस्य हैं उनकी डिटेल को फिल करना है। साथ ही में व्यवसाय से आय के सेक्शन में परिवार के जितने भी व्यक्ति वर्क करते हैं, जितना भी इनकम करते हैं, यहाँ पर आपको टाइप करना है। जिन लोगों की इनकम नहीं है और स्टूडेंट के आगे आपको जीरो इनकम टाइप कर देना है। इसके बाद में फॉर्म में नीचे की तरफ आना है तो यहाँ पर आपसे इनकम पूछी जा रही है कि आपकी जो आय है वो किन किन सोर्सेज से होती है। तो यहाँ पर अगर आप मजदूरी से आय करते हैं, कृषि से आय करते हैं, या फिर आप कोई जॉब करते हैं या कोई बिजनेस से आपकी इनकम है, या फिर किसी भी अन्य सोर्स से इनकम है, तो आपको यहाँ पर अलग अलग बॉक्स दिए गए हैं। यहाँ पर आपकी जिस भी सोर्स से जितने भी इनकम है यहाँ पर आपको टाइप करना है। यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल दिखा रखा है कि किस तरीके से आपको आय को फिल करना है। जिन भी बॉक्स में आपकी कोई भी इनकम नहीं है वहाँ पर आपको ज़ीरो टाइप करना है। और अगर आपकी कृषि से आय होती है तो यहाँ पर आपको किस ग्राम में आपकी ज़मीन है टाइप करना है। इसी के साथ में कितने हेक्टेयर है ज़मीन यहाँ पर इस बॉक्स में फिल करना है और यहाँ पर जितनी भी इनकम उससे होती है आपको टाइप कर देना है।
इसके बाद में इस फॉर्म में नीचे की तरफ आना है। कोई भी ऐसी इनकम है जो कि यहाँ पर ऑप्शन इंक्लूड नहीं है तो आप यहाँ पर अन्य स्रोत की आय यहाँ पर उसमें फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसके बाद में नीचे की तरफ एक और ऑप्शन दिया गया है, परिवार की कुल वार्षिक आय। तो यहाँ पर आपने जो भी ऊपर डिटेल दिखाई है उसकी समरी आपको यानी कि टोटल कितना आपकी इनकम होती है सालाना, वो इस बॉक्स में आपको टाइप करना है। इनकम डिटेल को फिल करने के बाद में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है क्या इससे पहले आपका income certificate जारी हुआ है, तो अगर हुआ है तो यस करना है, अदरवाइज नहीं के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर अगर आप हाँ सेलेक्ट करते हैं तो आपसे आपका पुराना एप्लीकेशन नंबर यानी कि प्रमाण पत्र संख्या मांगी जाएगी। तो यहाँ पर आपको अगर पता है तभी हाँ सेलेक्ट करना है, अदरवाइज नो के ऑप्शन पे ही क्लिक रहने देना है। और यहाँ पर आपने आवेदन शुल्क भुगतान कर दिया है, हाँ क्लिक करना है। आधार नंबर को फिल कर लेना है और यहाँ पर प्रमाण पत्र बनवाने का कारण, यहाँ पर अगर आपको scholarship में लगाना है, शिक्षण कार्य हेतु लगाना है, यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। इसी के साथ में अगर कोई भी अन्य रीजन है तो अन्य सेलेक्ट करके आप खुद से यहाँ पर टाइप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा जो फॉर्म है वो पूरी तरीके से फिल हो चुका है। अब हमें संलग्न शीर्षक के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अब हमें अपनी फोटोग्राफ अपलोड करनी है, जिसमें कि हम फोटो के ऑप्शन को चूज करेंगे। यहाँ पर हम अपने फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे और अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर मेरा जो फोटो है वो अपलोड हो चुका है। इसी के साथ में हमें अपनी आईडी प्रूफ अपलोड करना होगा, जिसमें कि अन्य के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो भी आईडी प्रूफ अपलोड कर रहे हैं, जैसे कि हम आधार कार्ड कर रहे हैं तो हम आधार लिख देंगे और आधार कार्ड की कॉपी को चूज कर लेंगे। अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर हम आधार कार्ड को भी अपलोड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे दो डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं। अब हमें तीसरा डॉक्यूमेंट स्वप्रमाणित घोषणा पत्र अपलोड करना होगा, जो कि एक फॉर्म होता है। मैं लिंक आपको दे रहा हूँ, उस पर आपको साइन करके खुद के अपलोड करने होते हैं, खुद से घोषणा करनी होती है। तो वो फॉर्म आप प्रिंट निकाल लेंगे, उसके बाद साइन करने के बाद में स्कैन कर लेंगे, उसको यहाँ पर आपको अपलोड कर लेना है उसी तरीके से। और इसके बाद में आपको दर्ज करें के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दर्ज करें के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एप्लीकेशन का एक समरी आ जाता है, जहां पर आपने जो भी डिटेल फिल किया है, जो भी दस्तावेज आपने अपलोड किए हैं, यहाँ पर आपको प्रीव्यू दिखाया जाता है। तो यहाँ पर सारी ही डिटेल सही हैं, तो आपको सेवा शुल्क का भुगतान करने के लिए क्लिक करें, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर ये जो एप्लीकेशन नंबर है, सबसे पहले तो आप सभी को नोट करके रख लेना है। देन आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक बिलडेस्क का पेमेंट गेटवे आ जाता है, जहां पर आप debit card, credit card, internet banking, Bhim UPI के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। तो जो भी मोड से आप पेमेंट करने वाले हैं, मैक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको पेमेंट कर लेना है। यहाँ पर आपको फिफ्टीन रुपीज़ का पेमेंट करना होगा। पेमेंट करके पेज ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट होगा और आपके सामने आपकी जो पावती स्लिप है वो जनरेट होकर के आ जाती है। ये जो एप्लीकेशन है हमारी तरफ से अग्रेषित हो चुकी है। अब जो भी संबंधित अधिकारी होंगे उनके पास में ये एप्लीकेशन जा चुकी है।
जिसमें कि तहसीलदार इसको अपने लेखपाल से वेरीफाई कराएगा, जिसमें कि 7 से 15 दिनों का टाइम लगता है। उस बीच में आपकी जो एप्लीकेशन है अप्रूव हो जाती है और आपको एसएमएस के माध्यम से नोटिफिकेशन मिल जाता है। इसी के साथ में पोर्टल पर भी इसका स्टेटस चेक करने का ऑप्शन मिलता है, जहां पर आप अपना वर्तमान स्टेटस जान सकते हैं। और सर्टिफिकेट जारी होने के बाद में आप इसी पोर्टल पे आकर के खुद से ही सर्टिफिकेट को भी प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर अब जो सर्टिफिकेट इशू किया जाते हैं उस पर डिजिटल साइन होकर के आते हैं, जिसमें कि किसी भी सीएससी केंद्र या जनसेवा केंद्र की स्टैंप की भी ज़रूरत नहीं होती है। आप इसे पेपर पर प्रिंट करके कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये जो सर्टिफिकेट है पूरी तरीके से वैलिड होता है।
तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। इस video को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।